हेलो एवरीवन, मेरे व्लॉग पर आपका स्वागत है। उससे पहले कि मैं स्पेन में रहने के अपने अनुभव आपसे बांटूं, मुझे अपना परिचय दे देना चाहिए। मेरा नाम अमिता है। मैं भारतीय हूँ, एक विस्थापित कश्मीरी हिंदू परिवार से हूँ। मुझे स्पेन आए हुए एक साल बीत चुका है। आने के बाद ही से मैं यहाँ स्पेन के उत्तर में पाम्पलोना के निकट बसे एक छोटे शहर सैन सेबेस्टियन में रह रही हूँ। प्राइवेट यूनिवर्सिटी से मैं स्पेनिश भाषा में पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा कर चुकी हूँ। अब इंटर्नशिप चल रही है। मुझे चिंता है, जल्दी ही अगर कोई नया कोर्स और नौकरी नहीं पकड़ी तो लौटना होगा। लौटने की मुझे जल्दी नहीं है। सच पूछो तो मेरा मन ही नहीं है। मुझे नहीं लौटना है भारत, एक ऐसा देश जहां धर्म और आस्था के नाम पर किसी को भी बरगलाया जा सकता है। फिलहाल मैं यही नौकरी करने की फिक्र में हूँ। मेरे दोस्त कहते हैं सैन सेबेस्टियन में तुम्हें सेल्स गर्ल या पिज्जा डिलीवरी की नौकरी के अलावा कुछ नहीं मिलने का। हेलो अमिता, तुम्हारा व्लॉग अच्छा है, सच कहती हो। भीतर की यात्राएं ज्यादा सार्थक होती हैं। भारत से बाहर रहकर इतना नकारात्मक मत सोचो। तुम अपने न लौटने की इच्छा को इस तरह जस्टिफाई नहीं कर सकती। माना हम ज्यादा धर्म और आस्था केंद्रित राजनीति का शिकार होते जा रहे हैं, लेकिन हालात अभी हमारे हाथ ही में हैं। अजनबी दोस्त भारत से। मैं पाम्पलोना नौकरी और घर ढूंढने के चक्कर में आने लगी हूँ। इस बहाने एक नया शहर देखने की फिराक में हूँ। अगर आप स्पेन के किसी भी शहर की भीतरी पतली गलियों में घुसें तो महसूस करेंगे ये भारत के पुराने ऐतिहासिक या धार्मिक शहरों की गलियों से मिजाज में जरा सी ही अलग होती हैं। इन गलियों से गुजरते हुए बनारस, दिल्ली, उदयपुर की गलियों की बेतहाशा याद आती है। इन्हीं गलियों में जगलर, गिटार बजाने वाले, माइम करने वाले, नर्तक अपनी कला का प्रदर्शन कर अपनी आजीविका काम चलाऊ तरीके से चलाते रहते हैं। जिप्सी ओझा यहाँ भी देसी जड़ी बूटियां बेचते दिख जाएंगे। बड़ा अनोखा अनुभव था पाम्पलोना के इन भीतरी हिस्सों में भटकना। इन्हीं गलियों के आसपास की दीवारों पर मैंने नस्ल वाली टिप्पणियों के साथ स्वास्तिक चिन्हों को भी देखा। पता है, स्पेन में भी यह समस्या है।
अक्सर प्रवासियों के विरोध में लिखे नारों के साथ। इतने जीवंत और मेहमान नवाज़ लोगों के बीच ये यूरोपियन कट्टरवाद अब भी कहीं कहीं ज़िंदा है। ये स्वास्तिक प्रेमी वैसे आजकल किसी को दैहिक चोट नहीं पहुंचाते। मुझे फिर kashmir याद आ गया है। हम ही नहीं है जो पीछे की तरफ़ लौट रहे हैं बर्बर युग में। धर्म, नस्ल, रंग और विचारधारा के नाम पर पूरी दुनिया जल रही है। कौन कहता है कि ये तरक्की कर चुके हैं या हम तरक्की के दौर से गुजर रहे हैं? हेलो अमिता, तुम्हारा व्लॉग एकदम जीवंत है। सही कहती हो, हम पीछे लौट रहे हैं, गीतांजलि। ओला अगेन, माफ़ करना, मैं बहुत दिन दूर रहे, अब वापस आ गई हूँ। पिछले इंस्टीट्यूट का हॉस्टल छोड़ना पड़ा, मेरा स्पेनिश का पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा खत्म। मैंने पूरी कोशिश की थी पाम्पलोना में कमरा ढूँढने की, मगर वहाँ रहना बहुत महँगा साबित होता, उस पर बेरोजगारी। मुझे सन सेबेस्टियन में ही मिसेज रोजिटा के गेस्ट हाउस में एक कमरा मिल गया है। वे बहुत सस्ते दामों पर कमरा और खाना दोनों दे रही हैं। ये एक तंग मोहल्ले में बहुत पुराने मकान का पिछला हिस्सा है। मैंने कमरा ठीक ठाक कर अपना सामान जमा लिया है। कमरा सीलन भरा है और खाना बस उबला सा है, पर मैं काम चला लूँगी। अब पार्ट टाइम काम तो ढूंढना ही होगा। पार्ट टाइम ना मिले तब भी डेली वेजेस पर ही सही। सुबह के मेरे तमाम घंटे घर में ही कंप्यूटर पर अनुवाद करने में गुजरते हैं। दोपहर में मैं ट्रेन से पाम्पलोना में प्रकाशन संस्थाओं और अखबारों के दफ्तरों में जाती हूँ, जहाँ से मुझे प्रूफ रीडिंग और अनुवाद का काम मिल जाता है। घर लौटकर मैं मीलों दौड़े हुए तांगे के घोड़े की तरह खुद को थका पाती हूँ। ट्रेन में चढ़ना, स्टेशन से अखबारों के दफ्तरों की तरफ़ डेढ़ से दो किलोमीटर पैदल चलना और फिर वहीं लौटना और मिसेज रोजिटा के हॉस्टल की तरफ़ का रुख लेना। कमरे पर पहुँचते हुए शाम हो जाती है और जैसे ही रात घिरती है, तापमान गिर जाता है, मगर चार से पाँच घंटे की आँख फोड़ू प्रूफ रीडिंग का काम करना ही होता है। अभी वक्त है और कुछ पैसे कमाने का मौका हाथ में है, जो कि खत्म होने के कगार पर है। क्या मुझे बेहतर नौकरी नहीं मिल सकती? ओला अगेन, पिछले दिनों में बहुत व्यस्त रहे, अब मैं यहाँ जम चुकी हूँ। ऐसा लग रहा है जैसे यहीं रहती आई हूँ।
मैं इतना चलती हूँ जितना अपनी जिंदगी में पहले कभी नहीं चली। कुछ मील दिन के तो तय हैं। मेरे पैरों में जूतों ने छाले डाल दिए हैं, मगर मैं खुश हूँ। मैं यहाँ के बारे में काफी लिख चुकी हूँ, फिर भी अपने पिछले सप्ताह की रिपोर्ट तो दे ही दूँ। सोमवार को मेरा एंट्रेंस टेस्ट हुआ था। मुझे अच्छे नंबर मिले और एडमिशन का ग्रीन सिग्नल। मेरी किस्मत ठीक ही है। मुझे सन सेबेस्टियन के दूसरे लैंग्वेज स्कूल में अनुवाद के कोर्स में एडमिशन मिल गया है। किन्हीं दो यूरोपीय भाषाओं में आपसी अनुवाद का ग्रेजुएशन स्तर के यह कोर्स एक नई चुनौती है। मैंने स्पेनिश और अंग्रेजी को चुना। मेरी यह नई यूनिवर्सिटी नवंबर के आखिर में खुलेगी। वीज़ा की मियाद दौड़ धूप करके मैंने बढ़वा ली है। कल रात कंप्यूटर खोला तो मेरे भाई अश्वत्थ की मेल आई रखी थी। उसने लिखा था, अमिता कुछ फोटो भेज रहा हूँ, पहचानो कहाँ की तस्वीरें हैं, पहचान सको तो। क्लिक करते ही मेरे कंप्यूटर पर कोहरे में लिपटी अधजली इमारतें सामने आ खड़ी हुई। काली दीवारों में से झांकती ईंटें, पेड़ों की जली हुई शाखें लटक कर जमीन छूती, खिड़कियां, राख में तब्दील दरवाजे। ये सब क्या है? इतना धुंधला चित्र, घने कोहरे में खींचा हुआ, उस पर जली इमारतें। ये अश्वत्थ भी ना। ये थिएटर करने वाले लोग जरा नहीं, पूरे खपती होते हैं। इस पहेली का हल वही बताएगा। सुबह के आठ बजे हैं यहाँ, वहां अभी दोपहर ही होगी। मैंने साइन इन किया। किस्मत से अश्वत्थ ऑनलाइन ही था। खटाक से उसका संदेश कंप्यूटर पर उछल कर आया। हम दोनों के बीच हुई चैट को कट पेस्ट करके डाल रही हूँ आपके लिए। जले मकानों की तस्वीरें भी। ईमेल मिले? हाँ मिल गई। फोटो देखे? क्या है फोटो में? प्रजनैव ना, पहचाना नहीं। मैं प्रजनैव ना चईवन, मैंने नहीं पहचाना। तुम बताओ। देखो ध्यान से, पहले मत बुझाओ, कुछ और दिमाग लगाती ना। मेरा मतलब दिल और दिमाग ना। बुद्धू, हमारा पास माजी। हिंदी में बोले तो अतीत, स्पेनिश में बोले तो क्या? स्पेनिश में बोले तो पसादो। इसमें जुड़ी एक फ्रेज है, लो पसादो पसादो। इसका अर्थ है जो बीत गया वो अतीत हुआ, या जो बीत गया वह माफ कर दिया गया। वाह, मगर भाई इसमें हमारा क्या है? मेरा माजी मेरी स्मृतियों में धुंधला रहा था। जैसे ही मैंने कंप्यूटर स्क्रीन पर टाइप किया, मुझे एहसास हो गया था कि यह प्रश्न एक कुफ्र है। हाय पागली, ये अछुए छू सोन्य घर। हे पागल, ये हमारा घर है।
चीख ऑनलाइन जा सकती थी, अगर मैंने वेबकैम लगाया होता। हमारा घर है, खालिक पुती है आधी दीवार, मेरे कमरे की खिड़की, वो जला हुआ लकड़ी का लटका टुकड़ा। क्या हुआ? मेरे कुछ मिनट बर्फ़ की तरह जम जाने पर अश्वत्थ का प्रश्न कंप्यूटर स्क्रीन पर उछला। उसके पीछे एक उदास स्माइली बना था, प्रश्न चिन्ह हाथ में लिए। मैं उत्तर देती, उससे पहले स्क्रीन पर चमका, Bhatt is not available online. कल अश्वत्थ से चैट करते हुए कनेक्शन टूट गया। वह श्रीनगर के बारे में बात कर रहा था, उन तस्वीरों की और श्रीनगर की। अचानक साइन ऑफ़ कर दिया या इंटरनेट कनेक्शन टूट गया था। वो भावुक है, बहरहाल मुझे कुछ समझ नहीं आया। मैं देर तक हताशा महसूस करती रही। श्रीनगर के भीतरी हिस्सों में बसे हिंदू मोहल्लों के बहुमंजिला पुराने मकानों की पंक्तियाँ याद आ गई थीं, जहाँ ज़िंदगी चहकती थी। हेलो अमिता, श्रीनगर के बाना मोहल्ला में भी इन जले और खाली घरों की कतारें हैं। उनमें एक घर कभी मेरा भी था। उन्हें देखकर जैसलमेर के करीब बसा कुलधरा याद आता है, जहाँ भी मौत के डर से एक भरी पूरी बस्ती जलते चूल्हे, जलती चक्की छोड़कर एक जन समूह चला गया था। तुम यूरोप में रह रही हो, वहाँ भी ऐसी घटनाओं की कमी नहीं। तुम भी एक दिन विस्थापन के इतिहास में शामिल होगी। मैं भी कश्मीरी हिंदू हूँ, मैं भी यही सोचकर खुद को बहलाता हूँ। जयराज कौल, नई दिल्ली। ओला अगेन। कल रात बीबीसी पर वसीम कय्यूम खान का इंटरव्यू देखा। वो वादी में अमन की बात कर रहा था। kashmir के मौजूदा हालात और फौज को हटाए जाने की बात और विस्थापित हिंदुओं को फिर उधमपुर के करीब बसाने की शुरुआत के प्रति खुशी और सहमति ज़ाहिर करता हुआ kashmir में मुसलमानों के ह्यूमन राइट्स की बात कर रहा था। एक बड़े जनसमूह पर आघात हो चुका, वे पलायन कर चुके, बल्कि उन्हें पलायन हुए किए सालों साल बीत चुके हैं। अब तो नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन की नींद अब तक नहीं खुली। नींद खुली तो जो देखा वही सच, जो किस्सों में किताबों में छपा वो किसने माना। केपी। <laughs> कल बीबीसी पर आए इस इंटरव्यू को मैंने भी देखा, इसने मुझे बहुत हंसाया। एक मेमने की खाल ओढ़े भेड़िया, वो इस्लाम शांति और धर्मनिरपेक्षता का पैरोकार बना बैठा था एक अमेरिकी पत्रकार के सामने।
क्या भूल गए हैं कि ये वही वसीम था जो पीओके के मिलिटेंसी ट्रेनिंग कैंप से ट्रेनिंग लेकर लौटा था? वसीम एक अलगाववादी जो अहिंसा और शांति का पुजारी बनकर राजनेता बनने की चाह में मेमने की खाल ओढ़कर आया था। खैर छोड़िए ना, हमारा 18 साल का लंबा निर्वासन और नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन अब तक खामोश है। यही नहीं, कश्मीरी हिंदुओं के साथ हुई जाति पर सरकार की 18 साल लंबी चुप्पी का राज बताएगा कोई? तुम्हारी एक केपी दोस्त। हेलो अमिता, तुम्हारा व्लॉग देखा। मैं न्यूयॉर्क में हूँ, सॉफ्टवेयर इंजीनियर, तुम्हारी तरह निर्वासन झेलता हुआ। मैंने भी बीबीसी का वो इंटरव्यू देखा है। एक नपुंसक गुस्सा मुझे भी महसूस हुआ, मुझे भी कष्ट हुआ एनएचआरसी का एक तरफा रवैया देखकर। मगर अब शायद कुछ नहीं हो सकता। मैंने उम्मीद छोड़ दी है वापस लौटने की। मैं तेरह साल का था जब हमने वैली को छोड़ा, सत्रह अप्रैल 1990। मेरे नन्हे दोस्त हैरान थे कि ये लोग कहाँ जा रहे हैं घर छोड़ छाड़ कर। ये अब मंदिर में लाउडस्पीकर क्यों नहीं चलाते, प्रसाद क्यों नहीं बांटते। अचानक हवा में एक ठिठकाव आ गया था और क्रूरता की गंध बेचैन करने लगी थी। एक आशंका की लहर ने वितस्ता के पानी का रंग बदल डाला था। वह बदकिस्मत दिन जब हम चूल्हे गरम छोड़कर थोड़ा बहुत सामान बांधकर घर को ताला लगाकर इस उम्मीद के साथ जा रहे थे कि एक दिन ये हिंसक तूफान थमेगा और हम इस ताले की चाबियां संभाल कर रखेंगे कि फिर लौट कर आना जो होगा। लेकिन मैंने देखा झेलम आंसुओं के साथ बह रही थी। जब हम जम्मू रिफ्यूजी कैंप में पहुंचे, मुझे वहां बहुत बुरा लगा। जब मैं अपने चाचा के साथ पटोली चौक की सड़क किनारे लगे नल पर बिहारी मजदूरों की बगल ही में नहा रहा था, वहां के एक स्थानीय दुकानदार ने हमें ताना दिया, इन साले कश्मीरियों ने शहर का सारा पानी खर्च कर डाला, पोटली तालाब का पूरा का पूरा पानी पी गए, अब ये सूख गया है। चाचा से मैंने कहा कि मेरा मन कर रहा है कि इस दुकानदार को kashmir ले जाकर झेलम में इसका मुंह घुसाकर कहूं कि ले ले जितना पानी तुझे अपने तालाब के लिए चाहिए। आह, पर मैं कहाँ लौट सका। अब सत्रह साल बाद भी मैं अपनी उस नदी के बारे में लिख रहा हूँ और महसूस कर रहा हूँ कि मैं वितस्ता के किनारे बसे अपने घर की तीसरी मंजिल पर बने अपने कमरे की खिड़की का लकड़ी का पट खोल रहा हूँ और ठंडी हवा मेरे मन को शीतल कर गई है। प्लीज कोई उन लोगों से संपर्क करके कह दो जो हमारे घर में रह रहे हैं। पता है, महाराजगंज श्रीनगर राज फोटो स्टूडियो के आगे। उन्हें कहना कि नदी के तरफ वाली खिड़की को रोज प्यार से खोला करें। वहां से दस हजार मील दूर बैठा मैं पगला अपनी आंखों में आंसू लिए उस खिड़की और उसके सामने बहती अपनी प्रिय नदी झेलम को याद कर रहा हूँ। मेरा व्लॉग वितस्ता ब्लॉग स्पॉट डॉट कॉम पर मुझे लिखें। अगर मेरे किसी कश्मीरी दोस्त को मेरी याद हो तो। मुझे उस नाव चलाने वाले वली शाह के लड़कों अज्जू और माजू के लिए भी कुछ करके खुशी होगी जो मेरे साथ बचपन में खेलते थे। निरंजन रैना, न्यूयॉर्क। मैं सन्न हूँ। कश्मीरी हिंदुओं के लिए kashmir से निष्प्रय हो पाना कितना मुश्किल है। मुझे कल की पोस्ट पर बहुत प्रतिक्रियाएं मिली। मेरा व्लॉग लोकप्रिय हो रहा है। मेरे ब्लॉग पर जो प्रतिक्रियाएं हैं उनकी राय से मैं इत्तेफाक रखूं यह जरूरी नहीं है, यह उनकी निजी राय है। मेरा ब्लॉग गर्मा गर्म बहस का केंद्र बनता जा रहा है। खैर छोड़िए। ओला अगेन, मैं अपना खाना खुद बनाने लगी हूँ क्योंकि चीज और ढेर सारी ब्रेड खाने से मेरा वजन पाँच किलो बढ़ गया है। पुरानी जीन्स अब मुश्किल से ही आती है। स्पेन में मैदा और चिकनाई वाली चीजें ही सब लोग खाते हैं। मुझे हैरानी होती है ये पतले कैसे रहते हैं। शायद बहुत, बल्कि अक्सर पैदल चलने की वजह से। यूं भी यहाँ का मौसम शानदार रहता है। मेरी क्लास नौ से दो बजे तक होती है। उसके बाद मेरी पार्ट टाइम नौकरी। मैं यान बॉन्ड के प्रकाशन में अंग्रेजी के अनुवादों को देखने और सुधारने का काम कर रही हूँ। मुझे जल्दी ही अनुवाद के लिए कोई बड़ा प्रोजेक्ट देने का वादा किया है इयान बॉन्ड के असिस्टेंट ने। फियोना के जाने के बाद अब जाकर मेरी एक नई दोस्त बनी है, एक अश्वेत अमेरिकी। हम दोनों की पीठ पीछे यहाँ के जर्मन सीखने वाले स्पेनिश लड़के हमें चिढ़ाते हैं, आइवरी एंड एबनी। कैसोनोफोबिया स्पेन के लोगों में 200 साल पहले की स्लेवरी का असर इनके दिमागों से गया नहीं। हाँ हाँ, यकीन मानो, एक गुमनाम सा सच है यह स्पेन के इतिहास का। दूसरी नस्ल के प्रति हैरानी या मजाक के भाव को कहते हैं।
मेरी नई दोस्त ने कहा, अच्छा बुरा मत मानना, यह बताओ तुम भारतीय होकर इतनी गोरी कैसे हो? क्या इंपीरियलिज्म का परिणाम है यह? मुझे इतना गुस्सा आया कि मन किया कोई तिलमिला देने वाला जवाब दे दूं, मगर फिर सोचा चलो छोड़ो, फिलहाल यूं भी नई दोस्ती का टेस्ट रन चल रहा है, फिर उसके मन में कितने छाले होंगे। उस दर्द को महसूस कर मैंने उसे माफ कर दिया। यहाँ के लोग ऐसे क्यों घूरते हैं? एकदम प्रिमिटिव सोसाइटी के लोगों की तरह। मैड्रिड या बार्सिलोना जैसे बड़े शहरों में तो किसी ने किसी को नहीं घूरा, मगर यहाँ सैन सेबेस्टियन में, टोलेडो में ऐसे कई वाकये मेरे साथ हुए हैं जैसे मेरे दो सिर हों या आठ हाथ। मैं शर्म से गड़ गई। हमारे यहाँ भारत में भी अश्वेत विदेशी छात्रों के साथ ऐसा व्यवहार होता रहा है, यहाँ तक कि दिल्ली में भी। अश्वत्थ से बात करने के लिए इस बार मुझे बहुत दिन ऑनलाइन इंतजार करना पड़ा। तू kashmir कब हो आया? पिछले महीने जम्मू तक गया था, मन नहीं माना, खतरे उठाकर आगे चला ही गया। सुना हालात सुधरे हैं? हाँ थोड़े बहुत, बाहर से, भीतर वही सब है। मैं जाना चाहती हूँ। जाना? इंतजाम है? हाँ पापा बता रहे थे कि राज जीजा है ना, उनका छोटा भाई शांतनु आर्मी में जो था वही आजकल वहां पोस्टेड है। फिर तूने देख लिया kashmir. क्यों? फिर तू जो लिखेगी वो फौजी नजरिए से लिखेगी। फिर तू पहले इंडिया आ जा, श्रीनगर में मेरा एक दोस्त है, वो एक न्यूज चैनल का रिपोर्टर है, जब जाना हो बताना। कौन? वजीर? मुसलमान है तो अपना कश्मीरी यार है, बचपन में मेरे स्कूल में था, दिल्ली में वो मुझे एक टेलीफिल्म की शूटिंग में मिला था। तुझे उस पर यकीन है? अरे जितना तुझे मुझ पर, मैं उसी के घर ठहरा था। ये बता तू वहां क्या करने गया था? उसने बुलाया था, जम्मू में उसकी कश्मीरी सेब पर बने डॉक्यूमेंट्री फिल्म का प्रीमियर था। उसमें लिखा था कि वो चाहता है कि तू खुद आकर आंखों से देखे कि तुम्हें जड़ों से उखाड़कर हम कितना जम सके हैं। अजीब पागल है। मैं उन श्रीनगर की यादों को नए सिरे से अपने लिए सहेजना चाहता था, इसलिए मैं वहां लौटा। मैं दाढ़ी बढ़ाए वजीर का शलवार कुर्ता पहने गलियों में आवारा भटकता घूमता रहा, लोगों को देखता रहा, घंटों अपने घर के बाहर खड़ा रहता था। पड़ोस में जहाँ रैना अंकल का घर था ना, उसमें एक मुसलमान परिवार आ बसा है। मुझे अपने घर में कभी मर्द तो नहीं दिखे, एक बेवा औरत और उसकी दो जवान बेटियां दिखा करती थी।
एक बार वो औरत मुझे देख बाहर निकल आई, कहने लगी, बहुत दिनों से आप यहाँ आते हैं, क्या किसी को ढूंढ रहे हैं? मैंने कहा, नहीं, मैं बस इस घर को देख रहा हूँ, ये कभी हमारा था। वो चौंक गई, आप पंडित हैं? मैं हल्का सा डर गया था, सो खामोश रहा। उन्होंने मुझे घर में बुलाया, कहवा पिलाया। मुझे भीतर ही भीतर उनसे नफरत हो रही थी और वो मेरी खातिर तवज्जो कर रही थी। बड़ी अजीब स्थिति थी, समझ नहीं आ रहा था क्या बात करूं। तभी वो हिचकते हुए बोली, मेरे पति को दहशतगर्दों ने मार डाला था, हमने तो यह घर किराए पर लिया है। कहते ही वो अपराध बोझ से गिर गई। मैं चुपचाप वहां से कहवा पीते ही उठकर चला आया। अचानक मुझे लगा यह घर या मोहल्ला कितना अजनबी था। अचानक मेरा सरोकार खत्म हो गया था इस अजले घर से। मैं भागा वहां से कि मैं यहाँ क्या कर रहा हूँ, इस अजनबी घर के सामने, अजनबी मोहल्ले में, अजनबी शहर में। उसी रात फ्लाइट पकड़कर मैं दिल्ली आ गया। फिर कभी मन ही नहीं हुआ वहां जाने का। पता नहीं मेरी नफरत का अंत हुआ या नहीं, मगर उसका स्वरूप जरूर बदल गया। मैंने अश्वत्थ को अपने बचपन की दोस्त यास्मीन का पता ढूंढने को कहा। उसका जवाब नहीं, वजीर की ईमेल आई। अगर ये वही यास्मीन है जो स्कूल में मास्टर थे श्रीनगर में, तो इनकी बेटी यास्मीन का इंतकाल हो चुका है कुछ साल पहले। कारगिल के बाद की छिटपुट बॉम्ब शेलिंग में सीज फायर से जरा पहले इनकी शादी कुपवाड़ा के उधर हुई थी। मेरे हाथ पैर ठंडे हो चुके थे। मैं याददाश्त खो देना चाहती थी। नहीं, मैं कहीं नहीं जा रही, वहां तो कतई नहीं, उस देश में ही कमजोर देश में मैं यहाँ भूखी नहीं मर रही हूँ। मैं चाहूँ तो यहाँ स्थायी तौर पर रह सकती हूँ। थोड़ी और आंखें फोड़कर, कमर तोड़कर एक कमरे के घर और पुरानी कार का इंतजाम तो मैं कर ही लूंगी। तुम्हारा व्लॉग पढ़कर वैसा ही लगा जैसे किसी मरे हुए की शिनाख्त के बाद लगता है। वही मोड़ और वही मूड जिसमें मैं बरसों kashmir में रहा, जहां एक बंद सुरंग जिसमें मरने और मारने वाले दोनों का खून भरा होता था और जिसमें छिपते छिपाते मेरी रूह का दम घुटता था। अब मैं लंदन का निवासी हूँ। बाहर से एक बदली फिजा में हूँ, मगर भीतर मैं वही हूँ, सैकड़ों मौतों का गवाह, अपने दोस्तों, पड़ोसियों, टीचरों, रिश्तेदारों और अनजान लोगों के न जाने कितने सारे लोगों के जनाजों को कंधा दिया है। मैं इंजीनियर हूँ, कभी कविताएं करता था, मगर मैंने अब कविताएं लिखना बंद कर दिया है।
आजकल मैं यहाँ लंदन में एक अजीब से गुनाह के एहसास के साथ रह रहा हूँ कि मैं यहाँ आज़ाद हूँ और मेरे लोग वहाँ वही सब झेल रहे हैं। एक कफस, वे अपने घर से एक इंच हिल नहीं सकते। सीमा सुरक्षा बल की तैनात फौज की इजाज़त के बिना। मैं दो साल पहले kashmir लौटा था, मगर वहाँ जाकर लगा कि मैं एक भगोड़ा हूँ। लोगों ने मिलिट्री, मिलिटेंट सभी ने मुझे शक की निगाह से देखा। मैं वापस यहाँ आया और यहीं बस गया। अब मैं kashmir के बारे में पढ़ने से बचता हूँ। मैं अपनी पहचान से बचता हूँ। मैं उन सारी चीज़ों जिनसे मैं बना हूँ, उन्हें मैं नकारता हूँ। मगर मैं उस दुख का क्या करूँ जो मैं अपने साथ ले आया हूँ। यहाँ मगर अमिता, मेरी दुनिया फिर उलट गई है। सात जुलाई को लंदन में मैं हॉलैंड पार्क ट्यूब स्टेशन पर जब बम धमाका हुआ था, मैं उपस्थित था। बम धमाकों की आदत के बावजूद मेरा वजूद हिल गया। मैं पराये देश में शक की निगाह से देखा जाने लगा। मगर मेरे पास मेरी पहचान के कुछ कागज़ बचे थे, जिन्होंने मुझे बचा लिया। हम निर्वासित कश्मीरी, हमारी पहचान कागजों में ही बसी है। तुम सच कहती हो, हम जड़ों पर चलकर इधर उधर छिपे रहते हैं, मगर हमारी जड़ें खुली हैं। ओला अगेन, मुझे यान बॉन्ड की शर्त माननी पड़ी। हालाँकि उस क्लासिक उपन्यास के अनुवाद में मुझे अनुवादक की जगह पर अपना नाम मैडलाइन के साथ शेयर करना बुरा लगा था, पर कम अज कम उस बंदे ने मेरी भावनाओं का कुछ तो ख्याल रखा, मेरी आर्थिक दिक्कतों का भी। कल मैंने इंटरनेट पर एक अखबार में पढ़ा था कि kashmir में हालात बेहतर हो रहे हैं, शायद मेरा वहाँ जाना संभव हो सके। कल रात मैंने भारत लौटने को लेकर कश्मकश में बिताई। अचानक मेरा इंटर्नशिप बीच में ही छोड़कर जाना ठीक होगा। सात महीने का मेरा वीज़ा बाकी था। कौन ऐसी मूर्खता करता है? आज गणतंत्र दिवस के दिन मैं भारत लौटने के बारे में सोचना शुरू कर चुकी हूँ। मैं यहाँ से जाकर यहाँ का खाना ज़रूर मिस करूँगी। केवल खाना ही नहीं, खाने का तरीका भी। मुझे लगा कोई तो इस देश में होगा जो मुझे रोक लेगा। यान बॉन्ड मेरे निर्णय पर तटस्थ था। मेडिकल जर्नल्स के अनुवाद के बाद उसने मुझे वापसी के टिकट के इंतज़ाम का वादा और गुजारे लायक पैसा दिया था। उसने मेरा दिल तोड़ा था, मगर मेरे ज़मीर का ख्याल रखा था।
तुम जानती हो अंग्रेज़ी पढ़ने में मुझे दिक्कत आती है, मगर फिर भी तुम्हारी किताब का फाइनल ड्राफ्ट सबसे पहले मैं ही पढ़ना चाहूँगा। मुझे हर चैप्टर ईमेल से भेज देना। मैं उसके दफ्तर की सीढ़ियाँ उतरने में संशय के साथ सोचने लगी, शायद वो इतना भी बुरा नहीं था, याद आएगा। मेरा टिकट आ गया है। मैं इस शहर में रहकर भी बुलफाइट नहीं देख पाई। वो मेरे मिजाज से कम ही मेल खाता था। मुझे पता है कोई सांड लाल कपड़ा देखकर नहीं भड़कता, बल्कि उन्हें उनके जननांग बांधकर उकसाया जाता है। यह अमानवीयता मुझसे देखी नहीं जाती। तीन फरवरी को मेरा जहाज़ पालम पर उतरा। मैं इत्मीनान से उतरी और लाउंज में आई। पौन घंटे बाद मैं टैक्सी में थी। मैंने पापा को फ़ोन किया। बहुत देर लगाकर उन्होंने फ़ोन उठाया। मैं पहुँच गई हूँ पापा जी। अमिता, मेरे बच्ची, मैं सुबह से तेरे फ़ोन का इंतज़ार कर रहा। अश्वत्थ भी कलकत्ता से बार बार फ़ोन कर रहा था। फ़्लाइट इसी टाइम पहुँचती है पापा। मेरा पूरा वजूद इस ख्याल से ग्रस्त था कि मैं भारत लौट आई हूँ और आज यहाँ मेरा पहला दिन है। मुझे लेने एयरपोर्ट पर कोई नहीं आया है। पापा को मैंने ही मना कर दिया था और अश्वत्थ शहर से बाहर है। पापा का अकेलापन, माँ की मृत्यु, इयान बॉन्ड, कुछ भी नहीं। मैं समझने की कोशिश में थी अपने लौटने के निर्णय को लेकर। अपना कोर्स अधूरा छोड़कर, एक अस्थाई सही मगर नौकरी छोड़कर। मैं अपनी स्मृतियों में डूब गई। आतंकवाद नया नहीं था kashmir के लिए, मगर उस वक्त दादाजी को यूँ लगता था कि हमारे साथ ऐसा क्यों होगा, हमने किसी का क्या बिगाड़ा है। 1989 में बहुत लोग मर गए थे। आतंक हवाओं में था। दादा को विश्वास नहीं होता था। उनके हिसाब से कश्मीरी पंडित गैर राजनीतिक, अपने व्यवसाय में व्यस्त और बच्चों की पढ़ाई पर केंद्रित एक शांत कौम थी। मगर उनके अलावा हर कोई जानता था कि एक बार घर से बाहर निकले तो लौटेंगे कि नहीं, पता नहीं। जहाँ देखो वहाँ हत्याएँ, बम धमाके, क्रॉस फायरिंग, अपहरण, कर्फ्यू और चारों तरफ़ खून, दर्द और मातम। दरवाजे पर हल्की सी आहट होती हमारे प्राण मुँह में आ जाते थे। नानी के गाँव में हमारे स्कूल के पास की मस्जिद में इस्लाम बचाओ, azad kashmir के नारों के साथ कत्ल किए जा रहे लोगों की चीखें माइक पर प्रसारित की जाती थीं।
नाना नानी बहुत पहले मामा के पास जम्मू जा चुके थे। हमारे सारे रिश्तेदार जा चुके थे। कुछ बचे थे, वे भी जाने लगे थे। एक दिन पापा को दादाजी के एक पुराने मुसलमान मरीज़ मिल गए जम्मू में। उन्होंने हमें अपने घर चलकर रहने की पेशकश की और हम उनके साथ चले गए। उन्होंने अपना एक कमरा हमें दे दिया। पापा को पूरा एहसास था कि इन चार बच्चों वाले परिवार के इस शख्स की दरिया दिली पर। फिर सिखों की हत्याओं का दौर शुरू हो गया था, मगर मेरे दादा अड़े रहे, मैं डॉक्टर हूँ, मुझे नहीं मारेंगे, अभी तो मेरी इन्हें ज़रूरत है, हम कहीं नहीं जाएँगे। मगर जब एक दिन दादा भी तो पापा फिर रुके नहीं। शोक से लगभग विक्षिप्त दादी के साथ जम्मू चले आए। और वो लोग पाँच लोग थे, वे छह और घर महज दो कमरों का था। अश्वत्थ पापा के साथ बाहर सहन में सोता था, मैं गर्मी में दादी और माँ के साथ। मच्छर और उमस हमारे लिए नए थे। मुझे याद है पापा रोज जम्मू जाते थे और किराए का घर ढूंढते थे। हमें मकान मालिक के साथ ही एक बाथरूम इस्तेमाल करना था, एक ऐसा कमरा मिला। वो भी सामने वाले पोर्शन में रहता था, अपनी पत्नी और दो लड़कों के साथ। उसके बच्चे हमारी उम्र के थे। तब मैं चौदह साल की थी। हमें मकान मालिक ने दो चारपाई दे दी थी। एक पर दादी और मैं सोती थी और दूसरी पर अश्वत्थ और पापा। मम्मी ज़मीन पर सोती थी। पापा ने एक टेबल फ़ैन खरीद लिया था। मैं वो दिन कभी याद नहीं करती, पर वो मेरे अवचेतन से हमेशा चिपका रहता है, एक लिजलिजी छिपकली की तरह। मैं बाथरूम में नहा रही थी। उस रात पापा और अश्वत्थ बाज़ार से लौटे नहीं थे। मम्मी रसोई समेट रही थी, बल्कि नहा ही चुकी थी और अपने कपड़े पहन रही थी। कुर्ता आधा मेरी बाह में था, आधा गर्दन में, और मुँह ढका हुआ था कि अचानक मुझे अपनी छातियों पर गुनगुने हाथ महसूस हुए। मैं दम लगाकर चीखी। कुर्ता हटाया तो मकान मालिक सामने था। उसने मेरा मुँह दबोच लिया था। चुप! वो मुझे अपने से सटाता रहा, छूता रहा, मगर मैं चीखती चली गई। उसकी बीवी और मेरी मम्मी एक साथ ही बाथरूम की तरफ़ भाग कर आई थी। मम्मी का चेहरा काला पड़ गया था और वो न केवल अपने अधेड़ पति को, बल्कि मुझे भी घृणा की नज़र से देख रही थी। एक सप्ताह ही में वो घर छोड़कर हमें रिफ्यूजी कैंप की नारकीय ज़िंदगी का रुख करना पड़ा था।
जलते टिन की छत और नदी के किनारे की जलती बालू की ज़मीन बक्से लगाकर बना गई, बनाई गई आड़, जहाँ महीने भर में लू में भटकती और अपना हब्बा कदल ढूंढती दादी मर गई और अगले तीन महीनों में चुपचाप दुख झेलती हुई माँ भी मर गई। मेरी माँ बहुत खूबसूरत औरत थी। मेरी माँ की बहनें कहती हैं, मैं एकदम उन पर गई हूँ, बल्कि आवाज़ और हँसी भी। मुझे माँ के बिस्तर की गुनगुनी आँच याद है। उनमें से करारी सिकी गेहूँ की ताजी रोटी की महक याद है। हाल ही के सप्ताहों में जम्मू kashmir के कुछ राजनेताओं की सरगोशियाँ करते हुए सुना है, जो कश्मीरी हिंदू के वापस लौटने की पैरवी करते नज़र आ रहे हैं। कई फोरम बने हैं, कमीशन बन रहे हैं, एनजीओ भी उछलकर सामने आ रहे हैं कि कैसे कश्मीरी हिंदुओं को वादी में वापस बुलाया जाए। सबको पानी देता हुआ मनोज बीच में बोला, अब ये निर्णय लेंगे कि कब और किस तरह कश्मीरी हिंदू वापस लौटेंगे। क्या वे कश्मीरी बच्चे लौटना चाहेंगे जो पिता विहीन हैं, कि उनके पिता को एथनिक क्लींजिंग के तहत मार डाला गया, या वे बहनें लौट जाएँगी जिनके भाइयों को घर से बाहर उनके ही मुसलमान दोस्तों ने बुलाया और बातें करने लगे। इधर उधर आतंकवादियों ने उन्हें भून दिया। वे दोस्त मस्जिदों में जा छिपे। उनकी गलती थी कि वे कश्मीरी हिंदू थे और अतीत में उनके राजा ने भारत के तिरंगे में विश्वास किया था। मैं उठकर जाने ही लगी थी कि जिसका अंदेशा था वही हुआ। एक बार फिर बर्बादियों का ज़िक्र हुआ। कितना भुगता हमने और अब भी भुगत रहे हैं। हमारे परिवार में सबसे ज़्यादा भुगता मेरी माँ और मैंने। मेरे दादाजी की याद को कुरेदा गया। उन दर्दनाक मंजरों से भागकर मैं जो शतुरमुर्ग बनकर कहीं दूर जा छिपी थी, वे मंजर मेरे सामने खोले जा रहे थे। मैंने अपने पापा से कहा, मैं kashmir जाऊँ? पापा, क्या मैं kashmir जाऊँ? मैंने एक ट्रैवल एजेंसी से टिकट बुक करवा लिया है। फिर उन्हें बताया, कब जाओगे? अगले महीने दो अप्रैल को। मेरे kashmir जाने की बात जानने के बाद पापा और चुप रहने लगे थे। फिर भी संवेदनहीनता की हद तक पहुंचकर मैंने पापा से उनके पुराने मित्र को फ़ोन करवाया, जो अभी kashmir यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर हैं।
प्रोफेसर परवेज नियाज, आप पहले ही हैं जिनकी आवाज़ सुन पा रहा हूँ। बाकी लोग तो गए क्या, सब भूल ही गए। कभी मुड़कर देखा ही नहीं, न खबर भेजी। जरूर भेजे अमिता को, घर है मेरा। फोन मैंने हाथ में लिया। आपके घर में जरूर रहती परवेज अंकल, पर मैं वहाँ रिसर्च और काम के लिए आ रही हूँ। मुझे यूनिवर्सिटी के आसपास रहना सुविधाजनक लगेगा। बड़े बड़े इंटरनेशनल क्लासिक तर्जुमे किए हैं, तेरे पापा ने बताया। हाल ही में तू स्पेन से लौटी है। ठीक है ठीक है, जो तू चाहेगी वो होगा। बिल्कुल, यूनिवर्सिटी गेस्ट हाउस सेफ है, यहाँ अमन ही अमन है, बाकी सब अफवाहें हैं, तुम आ जाओ। जाने के एक सप्ताह पहले मुझे लगा कि मेरे कपड़े भारत के अनुकूल नहीं थे। सब जीन्स और स्कर्ट और खुले बिना बाहों के ढीले ढाले टी शर्ट और टॉप। kashmir में तो यह बिल्कुल ही नहीं चलने वाले। मुझे खरीदारी से नफरत है, मगर जाना पड़ा। Amita is back blogspot dot com. दो दिन बाद सुबह दस बजे मैं दिल्ली एयरपोर्ट पर थी। फ्लाइट दोपहर बारह बजे की थी। सारी औपचारिकताएं पूरी कर मैं लाउंज में खड़ी एक्वेरियम की रंगीन मछलियों को देख रही थी। मेरे जहन में बार बार एक ही ख्याल आ रहा था, मैं kashmir जाना चाहती हूँ, मैं kashmir जा रही हूँ। एक बार लौटना हमेशा के लिए थोड़ा ही जा रही हूँ। मेरा मन फिर उखड़ने लगा, भीतर ठंडापन रेंगने लगा। पापा का मूक विरोध सामने आने लगा। नहीं, कोई अपराध बोध नहीं, मैं अपना रोम रोम जागृत कर लेना चाहती थी। श्रीनगर जाने वाले जहाज में बैठने के कुछ देर बाद एयर होस्टेस का मीठा स्वर जहाज में गूंजा, हमारा जहाज कुछ ही देर में श्रीनगर के लिए टेक ऑफ करेगा। यात्रा का संभावित समय है एक घंटा चालीस मिनट। मेरा मन तेजी से धड़कने लगा। मुझे कोई अंदाजा नहीं था आने वाले दिन कैसे गुजरने वाले हैं। एक घनघोर अनिश्चितता मेरे मन पर उमड़ घुमड़ रही थी। मेरे पास की सीट पर बैठे सहयात्री आगरा में पदस्थ एक मेजर थे। खाना खाते हुए मुस्कानों का आदान प्रदान हुआ तो बातचीत का सिलसिला भी निकल पड़ा। श्रीनगर किस सिलसिले में? यूं ही घूमने, मैंने टाल दिया। श्रीनगर जाने की उनकी वजह तो उनकी नौकरी का हिस्सा होगी ही, सो पूछना व्यर्थ था। अब कैसा माहौल है वहां? ठीक ही होगा, इतने गुजराती टूरिस्ट नहीं देख रही हैं आप। फिर भी सही स्थिति आपसे बेहतर कौन जानता होगा। मैं वहां पोस्टेड नहीं हूं आजकल। कुछ समय पहले था, फिर भी कहूंगा कि अंडर करंट में आतंकवाद अब भी बहता है। फिर आप?
मेरे ऊपर मानवाधिकार हनन का एक मुकदमा चल रहा है, उसी सिलसिले में आना पड़ा, वरना हम्म। मेरे चेहरे की पारदर्शी जिल्द पर आश्चर्य फफूंद की तरह उगाया। हैरान होने की बात नहीं है, मैं ऐसा अकेला नहीं हूँ जिसके ट्रांसफ़र होने के बाद गड़े मुर्दे खोदकर परेशान किया जा रहा है। जिसके लिए सेना ने मुझे मेडल और कमेंडेशन दिया, उसी काम के लिए अब मैं नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन के कटघरे में खड़ा होऊँगा। मेरे जैसे सैकड़ों अधिकारी और जवान हैं जो यहाँ से जाने के बाद भी बार बार यहाँ आने को विवश हैं। मैं समझी नहीं। मेरी दिलचस्पी मेरे चेहरे पर नुमाया थी। वे आराम से बताने लगे। मैंने अपनी यूनिट के कुछ सिपाहियों के साथ तीन साल पहले आतंकवादियों के एक ग्रुप को मुठभेड़ में मारा था। बड़ी मात्रा में विस्फोटक और हथियार बरामद किए थे। उस समय सेना ने मुझे मेडल और कमेंडेशन दिया, मगर अब मानवाधिकार आयोग के सामने स्थानीय पुलिस और कुछ दहशतगर्दों के चापलूसों ने हल्ला मचा दिया है कि एक निर्दोष युवक को भी उस मुठभेड़ में हमने मार डाला है। मुझे अच्छी तरह से याद है, हमारे टुकड़े ने जो पाँच लड़के मारे थे, उन पाँचों के हाथों में पाँच ए के फोर्टी सेवन और ग्रेनेड्स थे। निर्दोष होते तो वे हमारे गाँव में घुसते ही मस्जिद से गोलियाँ चलाते। मैं तो सोच रही थी कि यहाँ कोई सुनसान मंजर होगा। अलग अलग कंपनियों की दो उड़ानें एक के बाद एक आई थीं और यहाँ खासी चहल पहल थी। एयरपोर्ट लाउंज तरह तरह की जिस्मानी खुशबुओं से भरा हुआ था। माहौल एकदम भयरहित, गुजराती बंगाली टूरिस्टों से भरा हुआ, आधुनिक कपड़ों में मेकअप की हुई लड़कियाँ उन्मुक्त और बेखबर घूम रही थी। मैं ही एक थी जिसने जो दिल्ली से खास तौर पर कश्मीरी सलवार कुर्ता और सादा दुपट्टा खरीद कर सर पर रख लिया था, लेकिन यहाँ टूरिस्ट ऐसे घूम रहे थे जैसे ब्राजील में हो। लड़कियाँ मिनी स्कर्ट्स में और लड़के शर्ट्स में, खुशगवार और खिले चेहरे, आतंक का नामो निशान नहीं, चौकसी फिर भी थी। मुझे वजीर को ढूंढना था। मैं जल्दी ही समझ गई यहाँ लेने आने वालों का प्रवेश निषिद्ध है, इसके लिए मुझे यहाँ से बाहर निकलना होगा। बाहर आकर मेरी नजर वजीर को ढूंढ रही थी। मेरे मोबाइल फोन ने यहाँ आकर एकदम काम करना बंद कर दिया था। मैं हैरान परेशान, मुझे तो उसका चेहरा भी याद नहीं था। निकर पहने छोटे छोटे कितने तो दोस्त थे अश्वत्थ के।
कौन? ये कौन था? वजीर? तभी मैंने देखा हल्के नीले चेक की शर्ट और जीन्स में एक युवक। मुझे देखकर ठिठक गया था। आप दिल्ली से आ रहे हैं? हाँ। क्या तुम, तुम्हारा नाम वजीर है? आप अमिता जी? वारे खुश पेट। हाँ, अच्छा हुआ तुम मिल गए। हाँ, फोन भी काम नहीं कर रहा था। यहाँ ये काम नहीं करेगा। आप मेरा फोन ले लें। जब तक सामान आता है आप कॉफी पी लें, तरोताजा हो जाएंगे, फिर घर चलें। घर नहीं, मेरा इंतजाम है यूनिवर्सिटी के गेस्ट हाउस में। आशू ने तो कहा था आप हमारे साथ रहेंगी। मैंने ऊपर वाला कमरा ठीक करवा लिया है, वहाँ आराम और सुकून है। नहीं वजीर, मेरा इंतजाम परवेज साहब ने यूनिवर्सिटी गेस्ट हाउस में करवा दिया है। इन पंद्रह सालों ने आपसे यकीन तोड़ डाले हैं आपा, गलती आपकी नहीं है। उसने बहुत हिचकते हुए कहा, अरे तुम बुरा मान गए, मुझे यूनिवर्सिटी लाइब्रेरी की लगातार जरूरत पड़ेगी, इसलिए। नहीं, बुरा नहीं मान रहा मैं। मैं यहाँ बहुत दिन रहूंगी, कुछ दिन तुम्हारे साथ भी रह लूंगी। सच्ची, सच में। लो सामान भी आ गया, आप जैसा चाहें। मैं वजीर के साथ एयरपोर्ट से यूनिवर्सिटी जाने वाले रास्ते पर थी, नए पुराने मंजरों को भांपती हुई। बहुत कुछ बदल गया और कुछ नहीं भी बदला। जैसे मिले जुले भाव लिए मैं चुप थी। मुझे लगा कि मैं यहाँ से कभी गई ही नहीं थी। वही झील, वही सुनसान सड़क, गश्त लगाते सिपाही, हवा, रास्ते के दोनों तरफ खड़े देवदार, चिनार और चीड़ के पेड़ हवाओं से थरथरा रहे थे। चिनार, झेलम, मैं सबसे गले मिल रही थी। पर हर पचास कदम पर खड़ा बंदूकधारी मुझे आश्वस्त करने की जगह सहमा रहा था। सच ही कह रहा था अश्वत्थ कि श्रीनगर अब बंकर्स का शहर बन गया है। विलो, चिनारों, चीड़ के पेड़ों की तरह ही हथियारबंद कैमोफ्लेज की हुई जिप्सियां और जैतूनी रंग की वर्दी वाले सैनिक अब इस शहर के लैंडस्केप का हिस्सा बन गए हैं। हम शहर में बस दाखिल ही हुए थे कि पीली दीवारों वाला डाकघर दिख गया था। शहर के बदलावों में बच गया एकमात्र जर्जर अवशेष था। kashmir बदल गया है पूरी तरह से। बदलेगा नहीं, चारों तरफ से पैसा kashmir की तरफ बह रहा है। आर्मी से, सरकार से, मिलिटेंसी से, सऊदी अरब से, एनजीओ से। आजकल यहाँ हर किसी ने दुकानें खोली हुई हैं। यहाँ हर चीज बिक रही है, यतीमों की, मजलूम औरतों की, मिलिटेंट बनवाने की, पकड़वाने की, उनसे मिलवाने की।
गुमशुदा लोगों की लिस्ट, मरे हुए लोगों का मातम और दर्द खरीद रहे हैं विदेशी। kashmir अपनी जहालत दिखा दिखा कर उसे भी बेच रहे हैं। kashmir में आजकल जहालत बस उनके यहाँ है जो ऐसा कुछ नहीं बेच रहे हैं। ये घर देख रही है ना, फ्रेंच विलास, कारें उनके हैं जो भूखे मरते थे। जमीनों की कीमत आकाश छू रही है। आम मासूम आदमी शांति चाहता है। नहीं, शांति? अरे नहीं, यहाँ अमन कोई नहीं चाहता आपा। नहीं, बदअमनी का लंबा चौड़ा कारोबार फैला हो तो अमन कौन चाहे? ना मिलिट्री ना मिलिटेंट। एनजीओ की मुफ़्त रोटी, सऊदी अरब से मिलता शोरबा, किसको भूखमरी में लिपटा अमन चाहिए? मैं उसे आश्चर्य से सुनती रही। रास्ता छोटा हो गया, यूनिवर्सिटी गेस्ट हाउस के भीतर सामान पहुंचाकर और एक दो दिन में घर आने का वादा लेकर वो लौट गया। यूनिवर्सिटी गेस्ट हाउस में मेरा कमरा छोटा था, मेरे लिए काफ़ी था, आरामदेह भी था। यूनिवर्सिटी में मेरा पहला दिन बहुत व्यस्त भी था। पापा के पुराने डिपार्टमेंट के में नए लोगों के आ जाने के बावजूद मेरा स्वागत हुआ। मुझे खुशी हुई कि यूनिवर्सिटी में लड़कियों के झुंड फिर से चहकने लगे हैं। सर ढके हैं, मगर बुरका नहीं दिखता। हमारा हर दिन नई समस्याओं को जन्म देते हुए उगता है kashmir में। वहाँ एक सेमिनार आयोजित हो रहा था। उसमें मुझे बोलने के लिए कहा गया। मैं कुछ भी कहना नहीं चाहती थी। मेरे पास कहने को कुछ नहीं था। फिर भी मैंने कहा, मैं kashmir औरत हो सकती थी, पर kashmir ने मुझे छोड़ दिया। मेरे पास अपनी मातृभूमि को मातृभूमि कहने का भी अधिकार नहीं रहा। अब मैं, मेरी जड़ें खुली हैं। मैं कहीं की भी नहीं, बस इतना ही। सेमिनार के आखिर में मैं एक अरसे बाद कश्मीरी जायकों का स्वाद ले रही थी। मैंने भुक्खड़ों की तरह अपनी प्लेट भर ली थी। तभी किसी ने दरवाज़ा खटखटाया। एक अजनबी मेहमान मेरे सामने था। छोटे छोटे बाल और बेहद लंबा कद। पहली बार में ही ध्यान खींचते थे। मैंने गौर से देखा, मेरे लिए पहला प्रभाव मायने रखता है और इस शख्स ने मुझ पर अच्छा खासा प्रभाव डाला। इस बात से इनकार नहीं करूँगी। आप मुझे नहीं पहचान पाएँगे। मैं मेजर शांतनु। लेफ्टिनेंट कर्नल राजवीर मेरे बड़े भाई हैं, जो आजकल दिल्ली में हैं। आपकी मजली मौसी के दामाद अमला मेरी भाभी हैं। हाँ मैं समझ गई। मैं रात जीजा से मिली हूँ। आइए। आपके पापा ने वे थोड़ा परेशान थे। आपका फ़ोन नहीं मिल रहा है। मेरा दिल्ली वाला फ़ोन एयरपोर्ट पर ही बंद हो गया। दूसरे सिम के लिए मैं सच में परेशान थी। पापा परेशान हो रहे होंगे। नहीं, उनकी चिंता जायज़ है। ऐसी दुस्साहसी बेटी हो तो।
उसने कमरे का जायजा लेते हुए कहा, यहाँ आने में दुस्साहसी की बात नहीं, ये हमारी मातृभूमि है। बैठिए ना, मैंने हंसकर कहा। मातृभूमि थी, अब नहीं रही। इस बात को आप लोग मान क्यों नहीं लेते? आप मान चुके हैं? मैं तो कश्मीरी नहीं हूँ, मैं उत्तराखंड का हूँ। हाँ, मेरी पिछली दो पोस्टिंग kashmir में ही रही हैं, तो kashmir घर सा लगने लगा है। उसने मेरे कमरे में बिखरे सामान पर नजर डालते हुए कहा। आप बताएं, आप मेरा मेरे पास दो नंबर थे, एक फोन आप रख लीजिए। इसका नंबर मैंने आपके पापा को दे दिया है। आप बताएं अगर आपको और कोई जरूरत हो तो, बल्कि आप चाहें तो इंतजाम मैस में हो जाएगा। कहकर वो खड़ा हो गया। नहीं, आप परेशान ना हो, मैं यहाँ ठीक हूँ। मुझे यूनिवर्सिटी लाइब्रेरी में रोज बैठना होता है। मुझे खुद पर खीज हो रही थी। इसमें मेरा दूसरा फोन नंबर है। कल मैस में एक छोटी सी पार्टी रख रहा हूँ, आप समय निकाल कर आएंगे तो मुझे अच्छा लगेगा। कुछ खास है क्या? खास तो क्या, मुझे प्रमोशन मिला है, बल्कि मुझे रैंक मिले तीन महीने भी हो चुके हैं, मगर इतनी व्यस्तता रही कि अब फुर्सत मिली है तो सोचा कि ठीक है, कल आठ बजे तैयार मिलेगा, मैं लेने आऊंगा। मैंने गौर किया, बल्कि मुझे करना पड़ा कि लड़का खासा खूबसूरत है। लगता है बस कॉलेज से निकलकर रंगरूट हो। मेजर तो कतई नहीं लगता। ठीक है, अपने पापा को फोन कर लीजिएगा। हाँ, फोन ने मेरी कुछ मुश्किलें आसान कर दी। मैंने पापा से बहुत लंबी बात की। उस दिन रात देर तक मैं किताब के लिए कंप्यूटर पर नोट्स टाइप करती रही। उस रात मैंने करीब सत्तर पन्ने कंप्यूटर पर लिखे होंगे। मुझे बेहद खुशी हुई। मैंने ईमेल चेक की तो मुझे चौंकाने के लिए इयन बॉन्ड की मेल मेरे इनबॉक्स में मुस्कुरा रही थी। अचानक डेढ़ बजे अश्वत्थ का फोन। मैं अभी अभी शो, शो से लौट रहा था पिक्चर देखकर। अच्छा बता कैसा लगा? क्या बंदा? कौन सा बंदा? फौजी मेजर शांतनु? हाँ ठीक है, पर तू फुसफुसा क्यों रहा है? सीक्रेट है, तेरी बात चल रही है उससे। छोटा नहीं है मुझसे? मैं भी फुसफुसाने लगी। है दो साल, पर उसके घर वालों को समस्या नहीं है। व्हाट? पापा ने कहा था कि तुझसे पूछ लूं, तू मिली होगी ना? हाँ, शाम को आया था पांच मिनट को। मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं है फिलहाल, पापा को बता देना। जल्दी क्या है, परख ले। चल रखता हूँ। पागल है तू भी, मुझे शादी नहीं करनी। चल सोने दे अब, ठीक है। दिन भर मैंने लाइब्रेरी में बिताया, kashmir के इतिहास को खंगालते हुए।
अगले दिन वो मुझे पार्टी में ले गया। वहां पर एनकाउंटर के किस्से चल निकले। वहां बता रहा था, वहां लोग आपस में बात कर रहे थे कि गिरोह के गिरोह गांव को अपनी शरण स्थली बना लेते थे आतंकवादियों के। बंदूक की नोक पर उनके साथ मनमानी करते और डराते धमकाते, जिन पर शक होते ही भयानक मौत देते कि पूरा गांव डर जाता। चमड़ी में चीरे लगाना, अधकटी गर्दन, आंखों में नश्तर, नाक कान काट देना, ऐसे क्रूर ज्यादातर भाड़े के आतंकी ही होते थे। मैंने बहुत मौतें देखी हैं। जंग को लेकर संसार भरा पड़ा है इतिहास से, मगर ऐसे क्रूर लोग मैदान जंग में भी नहीं सुने। शांतनु ने किस्से ही किस्से सुनाने शुरू कर दिए। हमारे सीनियर्स यहाँ कहते हैं कि आतंक विरोधी अभियान के लिए एक्स्ट्रा सेंसेस की आवश्यकता होती है। चार आंखें, चार कान और सूंघ पाने की क्षमता तो कुत्तों की तरह हो। कुत्तों की सूंघने की क्षमता ही तो नहीं होती, इसलिए स्निफर डॉग्स की स्क्वाड हमें साथ रखनी होती है। मुझे यूनिवर्सिटी तक छुड़वा दो ना प्लीज। जल्दी क्या है, डिनर नहीं लोगे? से स्नैक्स खा लिए, भूखी कहाँ बची है। अच्छा चलो। यूनिवर्सिटी गेस्ट हाउस में अपने कमरे की तरफ मुड़ने से पहले मैंने उसे बता दिया कि मेरे यहाँ आने के एजेंडा में बस एक बार kashmir लौटकर किताब पूरी करने के अलावा कुछ भी नहीं था। ना है, यकीन मानो कुछ भी नहीं। मेरी आवाज कांप रही थी। ठीक है, चलता हूँ। शांतनु ने पहले से तयशुदा कार्यक्रम के अनुसार एक भरोसेमंद टैक्सी ड्राइवर के साथ उसे पहलगाम भेज दिया। वहां उसकी पहचान बीबीसी के एक पत्रकार जमान से हुई। ढलती दोपहर में लाल लाल धूप के रंग में उभर कर आती हरी यूनिफॉर्म पहने शांतनु मेरी कॉटेज की चढ़ाई पर चढ़ रहा था। पीछे पीछे दो जवान थे। मैं जमान को कमरे में छोड़कर तेजी से बाहर आई। हद करती हूँ? नहीं, मैं करता हूँ हद। मैं तुम्हारी चिंता कर रहा हूँ और तुम फोन पर गालियां गालियां वो तुम्हारे लिए नहीं थी, इस बेवकूफ मैनेजर के लिए थी जो तुम्हें बता नहीं सका, तुम्हारे भेजे जवानों के लिए भी थी। तुम्हें लेकर मैं कितना परेशान रहा। आज तुमने इतना डरा दिया कि दो बार लोगों को भेजने के बाद मुझे खुद आना पड़ा। अब नहीं मिलती तो तो लिद्दर में जाल डलवा कर ढूंढते। उसने तो मजाक किया, पर मैं असहज हो गई। मुझ पर ऐसे अधिकार क्यों जमा रहा है?
वैसे यूं यहाँ किसी गांव में बिना सुरक्षा के जाना नहीं चाहिए था। था ना मेरे साथ टैक्सी ड्राइवर और सुल्तान, मेरा अटेंडेंट, उसकी बीवी को बच्चा होने वाला था। खुद पर काबू पाकर मैंने उन दोनों को आपस में मिलवाया। जमान, ये मेजर शांतनु है, मेरे जीजा के भाई। शांतनु ये जमान है, श्रीनगर में बीबीसी के सीनियर रिपोर्टर। अभी इनकी गवर्नर के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, इसी सिलसिले में पहलगाम आए थे। अच्छा, नाइस मीटिंग। इयान बॉन्ड का ईमेल मिला। प्यारी अमिता, मेरा तुम पर यकीन गलत नहीं था, ये बेहद अच्छी किताब है। मेरे तीनों एडवाइजर इसे पढ़कर काफी प्रभावित हैं। इसके मार्च के पहले सप्ताह में छपकर आने की संभावना है और मार्च के आखिरी सप्ताह में बार्सिलोना में वर्ल्ड यूथ पीस फेस्ट है। दुनिया भर के युवा कार्यकर्ताओं का जमावड़ा होगा। वहीं तुम्हारी किताब रिलीज हो, ऐसी कोशिश करूंगा मैं। तुम जल्दी वीजा बनवा लो, तुम्हारे इंतजार में इयान बॉन्ड। मेरे जाने से पहले इतवार की शाम वो गेस्ट हाउस आया। हम चाय पर साथ थे, पहली मुलाकात की तरह। मुझे अपनी किस्मत पर रश्क होने लगा। आसूल टेंटा पब्लिशर इंक, मेरी किताब अंग्रेजी और स्पेनिश दोनों भाषाओं में छपने जा रही है। विश्व साहित्य में सुई की नोक जितना मगर अपनी जगह बना लेने का था। मैंने कहा, जमान, मेरी किताब मार्च में रिलीज होगी। मैं वहां यूथ फेस्ट में कुछ दिन दिल्ली रहकर स्पेन चली जाऊंगी। चलो, कुछ तो तय किया तुमने। तुम चलो ना मेरे साथ, स्पेन खूबसूरत है। रोड टू ला मांचा तो यहीं बैठे बैठे पूरा घुमा दिया तुमने। तुमने पढ़ा मेरा व्लॉग? हाँ, कब? इन द, इन दस दिनों में। सोचा तुम मुझे सच में जानती हो जमान? यह सच है, मैं चाहती हूँ। तो फिर डरती क्यों हो? किताब लिख सकती हो kashmir पर। यहाँ की बेचारगी और बदहाली को किताब में लिखकर वाहवाही लूट सकती हो। kashmir की प्रतिनिधि बनकर पीस फेस्टिवल में जा सकती हो, मगर यहाँ नहीं रहना चाहती। एक यही फर्क होता है ना तमाशबीनों में और आग में झुलसने वालों में। मैं वापस दिल्ली जा रही थी। मुझे छोड़ने के लिए एयरपोर्ट पर बहुत सारे लोग आए थे। शांतनु ने भी मुझे फुसफुसाकर कहा, तुम सैडिस्ट हो, इसमें कोई शक नहीं। देखो बेचारे को, जाओ भी। मैं अपना कोट उसे पकड़ाकर उधर मुड़ गई। अभी तो वक्त है। मैंने जमान की सदी हुई लेकिन नाराज सी दिखती आंखों से अपनी नजरें चुराते हुए इधर उधर देखते हुए कहा, हाँ है तो। फिर एक ठंडी चुप्पी टंग गई हमारे साथ।
मैंने उसे धकेल कर कहा, जमान, हम किसी दूसरी तरह से नहीं जी सकते थे क्या? मसलन बिना कमिटमेंट? हाँ, किसी निर्णय की पूरी ज़िम्मेदारी तुम्हारे कंधे नहीं चाहते। इस तरह रहने और उसे रिश्ते का जामा पहनाने में फ़र्क क्या है? है ना? या ना निभने पर तलाक की ज़रूरत नहीं होती। तुम्हें ऐसे खुशी मिलेगी? वो मुस्कुराया, एक निर्मम मुस्कान, अपने प्रति निर्मम, नई तकलीफ़ मिलेगी। मैं मुस्कुराई, अपने प्रति अब मैं निर्मम थी, तो फिर तकलीफ़ क्यों मोल लेना चाहती हो? छोड़ो ना, तुम तो स्पेन लौट रही हो ना? नहीं, मैं वह हमेशा के लिए नहीं लौट रही, बस एक महीना बस। यूथ फेस्ट के बाद दिल्ली वापस आ जाऊँगी। मेरे जहाज़ की घोषणा होने लगी। मैंने विदा के लिए हाथ बढ़ाया। ये क्या खत तुमने लिखा है? मुझे नहीं, और किसी के नाम है क्या? उसने उसे थमा दिया। अगर मैं जानता कि यह अंतिम पल है कि मैं तुम्हें दरवाजे से बाहर जाते देख रहा हूँ, तो मैं तुम्हें गले से लगा सकता था या माथे पर एक चुंबन, नहीं तो पुकार कर लौटा ही लेता। हो सकता है आज आखिरी मौका हो, इसलिए किसी से कल का वादा मत करो। कल का इंतज़ार क्यों? जहाज़ का दरवाज़ा बंद हो चुका था। एयर होस्टेस ने सबको फोन बंद करने की ताकीद कर दी। बस एक बेहद जरूरी संदेश। मेरा फोन उड़ा और जमान के फोन उसकी जेब में घनघनाया। बस कहानी यहीं तक। यदि आपको अच्छी लगी हो तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। धन्यवाद।